Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 15th of April 2021. तो गाइज आज है तारीख 15 अप्रैल 2021 और है थर्सडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे पढ़ने से पहले अगर आप लोग को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोग को ये चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोग को इस तरीके से यह चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दे रखा है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पे आपको डेली बेसिस पे द हिंदू न्यूज़पेपर मिलता है, Daily Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है आयरलैंड को, एग्जैक्टली देखना मैप में कहाँ पर लोकेटेड है, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है। फिर उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना इसकी एग्जैक्टली लोकेशन को। नाउ देखो सबसे पहले क्या एक इन्फॉर्मेशन आई है, I hope आप लोगों को सभी लोगों को इसके बारे में मालूम होगा। कल काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ के अंदर था, जो सीबीएसई के एग्जामिनेशंस थे क्लास ट्वेल्थ के पोस्टपोन कर दिए गए हैं और क्लास टेंथ के जो एग्जाम्स हैं उनको कैंसिल कर दिया गया है। अब देखो ध्यान से सुनना, ट्वेल्थ वालों की पोस्टपोन किए गए हैं यानी कि आने वाले टाइम पे उनके एग्ज़ाम होंगे, टाल दिए गए हैं अभी के लिए, और टेंथ के पूरी तरह से कैंसिल कर दिए गए हैं। ओके, तो ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी क्योंकि बहुत सारे ट्वेल्थ वाले लोग भी देखते हैं, ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट्स देखते हैं, तो उनके लिए यहाँ पर वैसे तो उनको मालूम ही चल गया होगा क्योंकि कल काफ़ी ज़्यादा ये न्यूज़ देखने को मिली थी। ओके, नाउ अभी जो ये बोर्ड है ना, ये एक जून को और डिसीजन लेने वाला है क्लास ट्वेल्थ के लिए। देखो जैसे यहाँ पर एक जून आती है तो एक डिसीजन लिया जाएगा, रिव्यू करा जाएगा सारी चीज़ों को, उसके बाद बताया जाएगा। अगर पेपर कराने भी होंगे तो पंद्रह दिन के अंदर अंदर यहाँ पर एग्जामिनेशंस कंडक्ट करवा देंगे। ओके, नाउ अब बढ़ते हैं अपने आर्टिकल की तरफ। तो सबसे पहला आर्टिकल आप लोग यहाँ पर देख पाओगे, सुप्रीम कोर्ट ने बोला है स्टेट से। देखो पहली बात तो एजुकेशन जो है सबका फंडामेंटल राइट है आज के टाइम पर। अब यहाँ पे ये भी बोला गया है कि देखो एक लीगल तरीके से यहाँ पे एजुकेशन प्रोवाइड करवानी चाहिए और कोशिश तो ये करनी चाहिए स्टेट्स को कि हम ईजियर वे में, ठीक है, आसानी से जो है एजुकेशन को प्रोवाइड करवा पाएँ। अब ये किस्सा क्या हुआ था, देखो एक छोटा सा किस्सा हुआ है इसके अंदर। यहाँ पे आप देख पाओगे दो स्टूडेंट्स हैं, कहाँ के, लद्दाख के, जिनको आप कह सकते हो जो कि नॉमिनेट किए गए union territory administration MBBS studies के लिए, ठीक है, किसके लिए, एमबीबीएस के लिए। फिर उसके बाद इनको सीट भी मिल गई थी, कहाँ पर, यहाँ पे आप देख पाओगे एक मेडिकल कॉलेज था, उसके अंदर इनको सीट भी मिली। लेकिन फिर उसके बाद इनको सीट मिलने के बाद भी एडमिट नहीं किया गया। तो उसके बाद ये दोनों पहुँच गए कोर्ट अपने जस्टिस के लिए, और उसके बाद यहाँ पर ये सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि देखो एजुकेशन तो है हमारा फंडामेंटल राइट भी है, तो हमें कोशिश करनी चाहिए लीगली और ईजियर वे में जितने हम ईजिली प्रोवाइड करवा पाएँ उतना ज़्यादा यहाँ पर बेहतर हो। ओके, और उसके बाद यहाँ पे आप नेक्स्ट आर्टिकल देख पाओगे, एक छोटा सा आर्टिकल ये देखने को मिलेगा। यहाँ पे क्या बोला गया बेसिकली, देखो जो हरियाणा गवर्नमेंट है, अभी हाल ही में हरियाणा गवर्नमेंट ने एक जॉब कोटा लेकर आया था, ठीक है। अब ये जो जॉब कोटा है इसको लेकर जो हरियाणा के गारमेंट्स हैं, गारमेंट यूनिट है, वो इस कोटा को अपोज कर रहे हैं, एक तरीके से कह रहे हैं हम इनको इम्प्लीमेंट नहीं कर पाएंगे। अब यहाँ पे आपको ये समझना है, ये कोटा जो सरकार है, हरियाणा की सरकार, वो क्या कोटा लेकर आई थी। तो देखो यहाँ पे लाया गया था 75% तक की जो जॉब्स हैं वो सिर्फ और सिर्फ हरियाणा के लोकल पीपल के लिए होंगी, ठीक है। यहाँ पर एग्जैक्टली ये होता क्या है, कोटा एक तरीके से रिजर्व कर दिया जाता है लोगों के लिए, है ना। तो यहाँ पर हरियाणा के अंदर भी क्या करा गया था कि देखो जो 75% तक जॉब्स होंगी प्राइवेट सेक्टर के अंदर, वो सिर्फ कौन लोग कर पाएंगे, वो सिर्फ और सिर्फ हरियाणा के लोकल पीपल ही कर पाएंगे, ठीक है। प्राइवेट जॉब्स की बात हो रही है और मुझे ये ध्यान नहीं आ रहा कितने तक की सैलरी, एक सैलरी की लिमिट बताई गई थी मुझे, मेरे ख्याल से शायद 50,000 थी, ठीक है। करेक्ट करना ज़रा अगर मैं रॉन्ग हूँ तो, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है, फिलहाल मुझे याद नहीं आ रहा, हाँ मैंने पढ़ाया था, ये ध्यान नहीं आ रहा, क्योंकि बीच में झारखंड भी ऐसा यहाँ पे कोटा लेकर आया है, फिर आंध्र प्रदेश भी ऐसा कोटा लेकर आया है, तो सबके सबने अपने अलग अलग सैलरी सेट कर रखी है, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली क्या है कि हरियाणा ने 75% का कोटा डाला था, लेकिन उसमें अभी यहाँ पर जो वहाँ की गारमेंट यूनिट्स हैं वो मना कर रही हैं कि हम इन चीज़ को आप, आप कह सकते हो कि इम्प्लीमेंट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इसके लिए अभी क्या करना पड़ेगा, देखो जो इनके पास स्किल्ड पहले से ही लोग हैं उनको हटाना पड़ेगा एक तरीके से। आप कह सकते हो कि जो दूसरे हायर भी करना होगा तो हायर करने के लिए इनको स्किल्ड लेबर चाहिए, ठीक है, स्किल्ड लोग चाहिए, जो कि वहाँ पर कह कह सकते हो कि काफ़ी हद तक नहीं मिल पाएंगे, ठीक है। तो ये सारे स्टेटमेंट यहाँ पर दिए गए हैं। फिलहाल यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट ये था कि आप ये जान सको कि हाँ हरियाणा के अंदर 75% तक का जो जॉब कोटा लेकर आई थी हरियाणा गवर्नमेंट। अभी देखेंगे आने वाले टाइम पे किस किस तरीके से ये चीज़ें इंप्लीमेंट होती हुई नज़र आएंगी। ओके, नाउ बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। और हाँ, ये भी चीज़ ध्यान रखना है कि देखो जो भी यहाँ पे गवर्नमेंट इस तरीके का कोटा लेकर आती है, जॉब कोटा, ये ज़्यादा टाइम तक चलते नहीं हैं, ठीक है। यहाँ पे जल्दी यहाँ पर ये एक तरीके से हटा दिए जाते हैं, ऐसा हुआ भी है पहले भी काफ़ी सारी जगह पर, लेकिन देखेंगे कब तक यहाँ पर ये चीज़ें चल रही हैं। नाउ आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। देखो यहाँ पर इंडिया और रशिया के बारे में बात करी गई है। इस आर्टिकल को हमने कल भी डिस्कस किया था, जो हमने 2018 के अंदर एस फोर हंड्रेड का डील किया था, ठीक है। एस फोर हंड्रेड ये हम लोग आप कह सकते हो जो डिफेंस सिस्टम है ये हम लोग किससे, रशिया से परचेज कर रहे हैं। तो यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि इस साल के नवंबर तक, साल 2021 जो ये चल रहा है, नवंबर तक मतलब साल की एंड तक हम लोग अपने इन डिफेंस सिस्टम को रिसीव कर पाएंगे। रशिया हम लोगों को ये डिफेंस सिस्टम डिलीवर कर देगा। और दूसरी चीज़ यहाँ पर यह भी बोली गई है कि आप लोग देख पाओगे ये दोनों ही कंट्रीज़ मिलकर इस तरह का स्टेप उठा रही हैं, इस तरीके का आप कह सकते हो ट्रेड कर रही हैं डिफेंस सिस्टम को लेकर, जहां पर यूएस के एक सैंक्शंस का खतरा भी है। यूएस भारत के ऊपर सैंक्शंस लगा सकता है, रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगा सकता है, ठीक है। किस चीज़ को लेकर, देखो ये जो डील थी ये है 2.5 बिलियन डॉलर की डील है। और आप कह सकते हो कि अगर यहाँ पे हम लोग ये चीज़ें परचेज़ कर रहे हैं रशिया से, तो ऑब्वियस ही बात है यूएस जो है अपने कार्टसा वाले सैंक्शंस लगा सकता है। अब बेसिक पर्पस क्या होगा इसका सैंक्शन लगाने का, ये होगा कि देखो हमें क्या करना चाहिए था, हमें यूएस से ये सारी चीज़ें परचेज़ करनी चाहिए थी, हम लोग रशिया से क्यों परचेज़ कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर ये देख पाओगे इस तरीके की चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलेंगी। लेकिन यहाँ पे फ़िलहाल अभी ऐसा कुछ भी नहीं है, अभी सैंक्शंस का खाली थ्रेट है, अभी यहाँ पे ऐसी कोई चीज़ इंप्लीमेंट नहीं हो पाई है। लेकिन दूसरी चीज़ ये भी बोली गई है कि हम लोग अपने जो डिफेंस सिस्टम है इसको हम लोग जल्दी से आप कह सकते हो ले पाएंगे, रिसीव कर पाएंगे लगभग इस साल के एंड तक। ओके ना उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे वही सेम आर्टिकल जो कि हमने पेज नंबर वन के ऊपर डिस्कस किया था अभी कि जो दो स्टूडेंट हैं उनको एडमिशन नहीं दिया गया, ठीक है। और अब यहाँ पे आप देख पाओगे सुप्रीम कोर्ट ने बोला है बेसिकली सबसे पहले तो कि जो कोर्ट ने ऑर्डर दिया है जो स्टूडेंट्स हैं उनको एडमिट किया जाए, ठीक है। मैं आपको ये बताना भूल गया था, इस वजह से मैं यहाँ पर बता रहा हूँ, ठीक है। कोर्ट ने बोला है कि उनको एडमिट किया जाए पहली बात जल्दी से, और एक नोडल ऑफिसर रखा जाए ताकि इन सब चीज़ों को देखता रहे, इंश्योर करे कि हाँ भाई क्या चीज़ें चल रही हैं, कितनी यहाँ पे सीट्स में सभी लोग जितने भी सिलेक्शन हुआ है वो एडमिट हो पा रहे हैं या नहीं हो पा रहे हैं, तो उसके लिए एक नोडल नोडल ऑफिसर भी हायर किया जाए, ठीक है। ये सारी चीज़ें हो रही हैं। और उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ आता है। यहाँ पर ये वाला एक आर्टिकल आता है, आ, बात ये करी गई है, देखो नेक्स्ट आर्टिकल जो है यहाँ पर आप देख पाओगे सिंगापुर के फॉरेन मिनिस्टर हैं जिनका नाम है विवियान बालाकृष्णन। इन्होंने बोला कि देखो इनको आशा है कि जो इंडिया है वो आने वाले टाइम पे रीजनल कॉम्प्रहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप को ज्वाइन किएगा, ठीक है, ज्वाइन करेगा। क्योंकि देखो इसको पहले तो ज्वाइन कर देते हम लोग, लेकिन इंडिया ने विड्रॉ कर लिया था साल 2019 में। क्यों विड्रॉ किया था आगे मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे बोला यह जा रहा है कि इंडिया अगर इसे ज्वाइन करता है तो काफ़ी बेनिफिट होगा इंडिया को भी, इंडिया की जो आप कह सकते हो कंपनीज़ हैं उनको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा अगर हम लोग इस चीज़ को ज्वाइन कर लेते हैं तो। अब हमने देखो साल 2019 में भी एक तरीके से हम इससे हट गए थे पीछे, लेकिन अगर हम लोग बात करें जो रीजनल कॉम्प्रहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप है, अभी आप लोग देख पाओगे कि पिछले साल जो है इन्होंने अच्छे से वर्क किया, ट्रेड वगैरह इनका आप कह सकते हो व्यापार वगैरह के लिए यहाँ पर ये लोग काम करते हैं, बहुत सारी कंट्रीज़ आपस में जो है ट्रेड वगैरह कर रही हैं। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम बात करें इंडिया जो है इससे विड्रॉ हो चुका था। क्यों? क्योंकि चाइनीज़ यहाँ पर चाइनीज़ गुड्स को हम परचेज़ करते हैं, चाइनीज़ गुड्स को इंपोर्ट करते हैं, चाइना से ट्रेड करते हैं, उसी वजह से हम लोगों ने यहाँ से बाहर आ गए थे। और ऑब्वियस सी बात है चाइना से जो हमारे रिलेशंस है वो काफ़ी बदतर चल रहे थे, ठीक है, उसी वजह से हम लोगों ने इससे विड्रॉ भी किया था। यहाँ पर ये एक सिचुएशन थी, ठीक है, इसके बारे में हमने पहले कवर भी किया था जब ये आर्टिकल्स आ रहे थे, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर ये एग्जैक्टली बताया गया है कि अगर इसको ज्वाइन करता है इंडिया, और यहाँ पर सिंगापुर ये भी बोलता है कि हाँ ऐसा लगता है कि इंडिया ज्वाइन करेगा, तो इंडिया की कंपनीज जो हैं उनको एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म मिल जाएगा, लार्जर मार्केट्स को वो लोग हिट कर पाएंगी और ज़्यादा यहाँ पर इंडिया ग्रो कर पाएगा। ओके, यहाँ पर ये था आर्टिकल। और उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आप लोग देख पाओगे, यहाँ पे बात करी गई है, देखो जो क्वाड नेवीज़ हैं वो आज के टाइम पर हाई डिग्री ऑफ इंटरोपेरेबिलिटी को आप कह सकते हो एंजॉय करती हैं। इंटरोपेरेबिलिटी क्या हो गया, एक तरीके से groups to operate in conjunction with each other, यानी कि जो ग्रुप्स हैं आपस में मिलकर काम करें।
और यहाँ पे आप देख पाओगे क्वाड जो ग्रुप है ये भी बेसिकली चार कंट्री का ग्रुप है। इसमें कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं, एक तरफ है यूएस, फिर उसके बाद जापान, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया, ये चारों ही ग्रुपिंग है। तो ये सारा स्टेटमेंट किसके द्वारा दिया गया है, जो ऊपर वाला स्टेटमेंट है ये दिया गया है एडमायरल करमबीर सिंह जी के द्वारा। तो यहाँ पे इनके द्वारा बताया गया कि आज के टाइम पर अगर हम देखें तो काफ़ी बढ़िया तरीके से क्वाड ग्रुप परफॉर्म करता है और रिलेशंस भी ज़्यादा ख़राब नहीं है। अगर हम लोग बात करें यूएस इंडिया के रिलेशंस आज के टाइम पर सही हैं, ठीक है, ठीक ठाक है, इतने बुरे रिलेशंस भी नहीं है। दूसरी तरफ अगर हम जापान इंडिया की बात करें तो आज के टाइम पर अभी आप हाल ही में देख पाओगे बहुत सारे पैक्ट हमने साइन किए हैं। ऑस्ट्रेलिया के साथ भी हमारे रिलेशंस काफ़ी अच्छे हैं। तो चारों कंट्रीज़ का जो ग्रुप है ना ये काफ़ी स्ट्रेंथन ग्रुप है, काफ़ी इंपॉर्टेंट आप कह सकते हो। आज के टाइम पर काफ़ी स्ट्रॉन्गर ग्रुप भी आप लोग इसको बोल सकते हो, ठीक है। नाउ यहाँ पे उसी चीज़ को लेकर बात हो रही है। नाउ हमने ग्रुप बनाया क्यों था, ताकि हम चाइना को टैकल कर पाएँ, क्योंकि जो चाइनीज़ हैं उनका काफ़ी ज़्यादा हम लोग इंक्लूजन देखते हैं इंडो पैसिफिक वाले रीजन में। तो यहाँ पर उसकी सिक्योरिटी को मेंटेन करने के लिए हमने इस ग्रुप को मेंटेन किया है कि हम चारों कंट्रीज़ मिलकर आपस में मिलकर चाइना को टैकल करेंगे और उसको पीछे हटाएंगे। ओके, नाउ उसके बाद आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो यहाँ पर ये आपके वन डे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पे क्या है, जो फॉर्मर सीईसी हैं यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर, और इनकी डेथ हुई है तो उसी वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ के अंदर हैं। तो कृष्णा मूर्ति यहाँ पर इनका नाम है और बोला जा रहा है कि देखो इनकी जो एज वगैरह है काफ़ी ज़्यादा हो गई थी, उसकी वजह से ही कोई प्रॉब्लम्स हो रही थी, देन एज रिलेटेड ही यहाँ पर डेथ हुई है और एज थी इनकी 86 और काफ़ी कुछ इन्होंने कॉन्ट्रीब्यूट किया है। यानी कि आप देख पाओगे इलेक्शन कमीशन के ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ये कौन सी बॉडी है, एक तरीके हमारी जो है कॉन्स्टिट्यूशनल संवैधानिक बॉडी है जो कि काम करती है हमारे कंट्री के अंदर जो भी इलेक्शंस होती है उनको फेयरली कंडक्ट करवाती है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इनका कंट्रीब्यूशन काफ़ी ज़्यादा था, इन्होंने काफ़ी लॉज वगैरह बनाए हैं, काफ़ी बढ़िया तरीके से काम किया था। तो यहाँ पर इनका काम कभी हम भूलने वाले नहीं हैं। यहाँ पे ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन एक और है, देखो अभी हाल ही में एक नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर अपॉइंट हुए हैं, उनका नाम क्या है नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ। इनके बारे में मैंने कल ही आप लोगों को बताया था। ओके, नाउ बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। और ये बराबर में जो आप आर्टिकल देख पा रहे हो कि जो भी फ्रेंच के फॉरेन मिनिस्टर थे अभी इन्होंने मीटिंग करने का डिसाइड किया था, लेकिन अगर हम लोग देखें तो कोविड नाइन्टीन के केसेस जो है काफ़ी तेज़ी से बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं, उसकी वजह से मीटिंग जो है कैंसिल हो रही है। तो यहाँ पर वो सारी चीज़ें बताई गई हैं। ओके, फिलहाल यहाँ पे अभी ज़्यादा कुछ है नहीं। और उसके बाद आते हैं पेज नंबर नाइन के ऊपर। तो आप देख पाओगे यहाँ पे हमारे लिए कोई भी आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं है जो कि हम पढ़ें। पेज नंबर टेन पे तो एक आर्टिकल यहाँ पे आप देख पाओगे ये कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड है। यहाँ पे बताया गया है कि हमारे ओवरऑल कंट्री के अंदर टू लाख नए केसेस देखने को मिले हैं पिछले चौबीस घंटे के अंदर। तो आप देख पाओगे लगातार जो ये ग्राफ है वो इंक्रीज़ होता हुआ नज़र आ रहा है और नाइन नाइन्टी डेथ देखने को मिली है पिछले चौबीस घंटे के अंदर। तो एक तो यहाँ पर मेरा सजेशन ये रहेगा, आप अपना सबसे पहले अपने आप का ख्याल रखो और जो है भीड़ वगैरह में अभी के लिए मत जाओ। अभी जैसे हम लोग पहले चीज़ों को इम्प्लीमेंट कर रहे थे वैसे चीज़ों को दोबारा से इम्प्लीमेंट करना चालू कर दो, क्योंकि काफ़ी हद तक लापरवाही भी है जिसकी वजह से ये हम लोग देख रहे हैं सिचुएशन होती हुई, ठीक है। तो आप देख पाओगे एग्ज़ाम्स वगैरह अगेन कैंसिल हो चुके हैं। अभी भी स्कूल्स काफ़ी हद तक बहुत सारे स्टेट्स के अंदर काफ़ी टाइम तक क्लोज़ कर दिए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर स्टेट जो चीज़ें हम लोग को वापस से नज़र आ रही हैं होती हुई, जैसा कि हम लोग अभी गुजर के आए जिस सिचुएशन से। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो यहाँ पे बात करी गई है जो हम लोग स्पुतनिक 5 वैक्सीन को, रशियन वैक्सीन है ये, इसको हम लोग इंपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। अभी कंट्री के अंदर हम लोग इंपोर्ट कर रहे हैं। अब यहाँ पे बेसिकली है क्या, देखो आपको ध्यान रखना है कि जो इसकी प्राइसिंग वगैरह है उसके ऊपर डिस्कशन चल रहा है कि क्या प्राइसिंग हम लोग को रखनी चाहिए, कितनी कॉस्ट रखनी चाहिए। नाउ अब एक दो तीन चीज़ें जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है। इंडिया के अंदर हमने स्पुतनिक 5 को आ, आप कह सकते हो अप्रूवल दिया है। अब ये जो अप्रूवल दिया है तो उसी के साथ ये इंडिया के अंदर तीसरी वैक्सीन होगी। कौन सी वैक्सीन होगी? तीसरी वैक्सीन। इससे पहले हमारे पास पहली और दूसरी वैक्सीन है, वो कौन कौन सी हैं? एक है कोवैक्सीन और दूसरी है कोविशील्ड। ये होगी तीसरी वैक्सीन, ओके। और उसके बाद यहाँ पे स्पुतनिक ये जो 5 है ये नाम आया कहाँ से, ये पूछा जा सकता है आपसे, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ के अंदर है अगेन। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि ये देखो स्पुतनिक की नाम की ये फर्स्ट आर्टिफिशियल अर्थ सैटेलाइट थी। यहाँ पे हमारी अर्थ की पहली आर्टिफिशियल सैटेलाइट थी जिसका नाम था स्पुतनिक। तो उसी के नाम पर ये हमने इस वैक्सीन का नाम रख रखा है। तो यहाँ पे क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। और जो इस वैक्सीन को हम लोग इंपोर्ट करेंगे वो एक फ्रोज़न फॉर्म में इंपोर्ट करने वाले हैं। तो देखेंगे जैसे इंपोर्टिंग होगी अगेन ढेर सारे हमारे को आर्टिकल्स देखने को मिलेंगे, हम लोग डिस्कस करते रहेंगे। पेज नंबर 11 और 12 पर आओगे तो ये एडवर्टीजमेंट भरा हुआ पेज है, किसी काम का है नहीं। यहाँ पे आप देख पाओगे पेज नंबर 13 के ऊपर आएंगे, दैट इज़ वर्ल्ड सेक्शन, दुनियादारी में क्या चल रहा है हम लोग यहाँ पर देखेंगे। तो सबसे पहला आर्टिकल ये बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ के अंदर है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और देखो हुआ क्या है, अगर आप लोग कहोगे तो इस पूरे के ऊपर मैं एक वीडियो भी बना दूंगा अफगानिस्तान के अंदर जो सिचुएशन है उसके ऊपर, ठीक है। आप लोग मुझे ज़रूर ज़रूर नीचे ज़रूर बताना, ठीक है। <laughs> कहोगे कि सर आप बोल तो देते हो कि हाँ वीडियो बनाओ, <laughs> लेकिन फिर उसके बाद वीडियो आती नहीं है। <laughs> क्या करूँ, टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा मुश्किल रहता है, बहुत मुश्किल रहता है टाइम को मैनेज करना, ठीक है। तो उसी की वजह से यहाँ पर मैं कोशिश तो करता हूँ कि जैसे जैसे टाइम मिल जाए, लेकिन फिर उसके बाद भी 24 घंटे भी कम पड़ जाते हैं। <laughs> चलो यहाँ पर फ़िलहाल अभी हम लोग इस आर्टिकल में बात करते हैं। यहाँ पे देखो हुआ क्या है एग्जैक्टली, वैसे सिचुएशन जानना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस वाले इसके ऊपर। तो मैं कोशिश करूँगा जो पेंडिंग वीडियोज़ हैं, बहुत सारी वीडियोज़ मेरे दिमाग में हैं, ये सारी वीडियोज़ क्रिएट करनी है इन इन पर्टिकुलर टॉपिक्स के ऊपर, लेकिन मैं बना नहीं पा रहा हूँ उन वीडियोज़ को इस टाइम टाइम को मैनेज मैन टाइम को मैनेज करते करते इस तरह की सिचुएशन आ गई है। नाउ यहाँ पर जो आर्टिकल है देखो बहुत इंपॉर्टेंट है। हुआ क्या रहा है, यूएस अभी जो है यूएसए और जो नेटो के आप कह सकते हो जो मेंबर्स हैं वो लोग अपने जो भी ट्रूप्स उन्होंने अफगानिस्तान के अंदर भेजे थे उन ट्रूप्स को वापस से विड्रॉ करने की बात करी जा रही है और जल्दी से ये लोग विड्रॉ करने वाले हैं। अब देखो मैं आपको एक ओवरऑल सिचुएशन बताता हूँ क्या चल रहा है अफगानिस्तान के अंदर। देखो एक तरफ है अफगानिस्तान गवर्नमेंट, दूसरी तरफ है तालिबान जो कि एक मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन है, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन भी बोली जाती है। तो इन दोनों के बीच में डिस्प्यूट चलता रहता है हमेशा। और देखो यहाँ पर ना जो अफ़गानिस्तान के अंदर जो ट्रूप्स फंसे हुए हैं, ये अमेरिका के जो ट्रूप्स यहाँ पर भेजे गए थे लगभग 20 साल पहले भेजे गए थे। आप देख पाओगे 20 साल से यहाँ पर ये ट्रूप्स लगातार हैं, ठीक है, देखने को मिल रहे हैं, यहाँ पर सिचुएशन कंट्रोल कर रहे हैं। और आप देख पाओगे पता ये ट्रूप्स आए क्यों थे, तालिबान को ख़त्म करने, अलकायदा को ख़त्म करने। चलो अलकायदा और ओसामा बिन लादेन को एक तरीके से यहाँ पर तो ख़त्म तो किया, लेकिन तालिबान को यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि आज के टाइम पर तालिबान और ज़्यादा स्ट्रॉन्गर हो चुका है। हम लोग तालिबान से डील करके जा रहे हैं, ठीक है, यूएसए जो है क्या करके जा रहा है, डील करके जा रहा है और आया था इनको ख़त्म करने, ठीक है, हम लोग पीस डील करके जा रहे हैं। तो आप कह सकते हो कि आज के टाइम पर तालिबान और ज़्यादा स्ट्रॉन्गर भी बनता जा रहा है। तो अगर हम लोग बात करें एग्जैक्टली यहाँ पर यह है, देख पाओगे कम से कम जो सात हज़ार हैं वो नॉन यूएस फोर्सेस हैं जो कि नेटो से बिलोंग करती हैं, नेटो कंट्रीज से बिलोंग करती हैं। कुछ ऑस्ट्रेलिया की हैं, न्यूजीलैंड की, जॉर्जिया, यहाँ सभी से भी you troops हैं। यूएस के कम से कम ढाई हज़ार ट्रूप्स हैं, ये सब अफगानिस्तान के अंदर हैं। तो जल्दी से इनको विड्रॉ किया जाएगा। जैसा मैंने बताया 20 साल हो गए, तो 2001 में इन सब ट्रूप्स का इन्वेजन किया गया था, कहाँ पर, अफगानिस्तान के अंदर, और उसके बाद से सिचुएशन ऐसी चलती हुई आ रही है, ठीक है। इनफैक्ट यहाँ पे तालिबान और इन सबको हम निपटने आए थे और इनफैक्ट इतना पैसा बहाया है यहाँ पर अमेरिका ने, बहुत पैसा पानी की तरह बहा दिया है जब से अगर हम बात करें 20 साल से, ठीक है। क्या सिचुएशन थी ओवरऑल, क्या हुआ था, क्यों यहाँ पर अमेरिका आया, ठीक है। हुआ क्या था, एक अटैक हो गया था अमेरिका के ऊपर, ठीक है, जिसको हम लोग नाइन इलेवन अटैक भी बोलते हैं, ठीक है। तो उसकी वजह से यहाँ पर अमेरिका ने फिर उसके बाद यहाँ पर डिसाइड किया कि हम लोग को टेररिज्म को ही ख़त्म करना है। वो अटैक किसने किया, क्या किसने किया था, अल अलकायदा, ओसामा बिन लादेन उस अटैक के पीछे था, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी सिचुएशन थी। काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर हिस्ट्री है इसके अंदर, आप हिस्ट्री पढ़ोगे तो आपको क्लियर होगा, वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ोगे मज़ा आएगा। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे आप देख पाओगे, इसके अंदर बात करी गई है। अभी आप लोगों को मालूम होगा कि जो है ईरान जो है वो किसका यूरेनियम का एनरिचमेंट कर रहा है। अब यूरेनियम का एनरिचमेंट तो कर ही रहा था, कहाँ पर, ईरान के अंदर एक आप कह सकते हो नटांज नाम की, नटांज, ठीक है, ध्यान रखना इसका नाम है नटांज यूरेनियम, आप कह सकते हो रिफाइनरी थी। यहाँ पर जो है एक तरीके से अटैक हो गया और ये अटैक जो है बोला जा रहा है इसराइल ने करवाया है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, जो है ईरान जो है वो अपना जो भी एनरिचमेंट कर रहा था यूरेनियम का, वो थोड़ा सा उसने एनरिचमेंट करना चालू कर दिया है, आप देख पाओगे। और जो भी कंट्रीज़ हैं यूके, फ्रांस, जर्मनी, वो थोड़ा सा चिंतित हो चुकी हैं क्योंकि ईरान ने ये काम करना चालू कर दिया, क्योंकि ईरान से एक तरीके से हम लोग डील सेट करते हैं कि ईरान यूरेनियम का एनरिचमेंट ना करे, अपना न्यूक्लियर जो है न्यूक्लियर एक्टिविटीज़ ना करे, ठीक है। तो फिर लेकिन अभी आज के टाइम पर अगर हम देखें वो ये सारी चीज़ें एक साइड में रखी पड़ी हैं और कोशिश ये चल रही है। आज के टाइम पे अगर हम देखें ऑस्ट्रेलिया के अंदर, सॉरी ऑस्ट्रिया के अंदर जो वेना है, वेना के अंदर बातचीत चल रही है काफ़ी कंट्रीज़ के साथ मिलकर कि आ, किस तरीके से हम लोग यहाँ पर डील कर सकते हैं ईरान के साथ, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है डोनाल्ड ट्रंप ने साल 2018 में क्या करा था, ईरान को आप जो ईरान के साथ न्यूक्लियर डील हुई थी उसमें से यूएसए को बाहर निकाल दिया था। तो ये सारी सिचुएशन क्रिएट हुई थी। नाउ आज के टाइम पर हम लोग देख पा रहे हैं इस सिचुएशन और ज़्यादा बदतर साबित होती जा रही है। जो बाइडन की कोशिश ये है कि इस डील के अंदर वापस से यूएसए को लाया जाए और इस डील को वापस से करा जाए। ओके, तो यहाँ पे आप देख पाओगे ये था पर्टिकुलर आर्टिकल। और उसके बाद यहाँ पे बात करी गई है पाकिस्तान जो है बैन करेगा कुछ रेडिकल इस्लामिस्ट पार्टीज़ को, तो उसके वजह से ही आप देख पाओगे पाकिस्तान के अंदर ढेर सारे हो रहे हैं प्रोटेस्ट, जैसा कि आप लोग यहाँ पर पिक्चर में देख पा रहे होंगे। पाकिस्तान ने वेडनेसडे में डिसाइड किया कि ढेर सारी इस्लामिस्ट पार्टीज़ को जो है, जो कि टेररिज्म एक्ट के अंदर में आप कह सकते हो इनको बैन किया जाएगा और यहाँ से हटाया जाएगा। उसी की वजह से लगभग प्रोटेस्ट चल रहा है, 300 पुलिसमैन इंजर्ड हो चुके हैं, 7 लोगों की जान जा चुकी है वहाँ पर, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे आप देख पाओगे बात करी गई है श्रीलंका भी बैन करेगा आईएस को, ठीक है, इस्लामिक स्टेट्स को, और 10 अलग एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स को भी यहाँ पर बैन करने वाला है श्रीलंका, ठीक है। तो आप देख पाओगे यहाँ पे बोला गया है जैसे कि अलकायदा वगैरह ये सबको बैन कर दिया जाएगा श्रीलंका के अंदर, क्योंकि श्रीलंका के अंदर भी हम लोगों ने एक ईस्टर बॉम्बिंग देखी थी जिसके अंदर 279 पीपल की जान चली गई थी, तो उसकी वजह से यहाँ पर ये सारी चीज़ें में ध्यान में रखते हुए श्रीलंका ये स्टेप उठा रहा है। ओके, उसके बाद आते हैं पेज नंबर 14 के ऊपर, दैट इज़ बिजनेस सेक्शन. देखेंगे इकॉनमी से रिलेटेड आर्टिकल। तो इकॉनमी से रिलेटेड एक ही आर्टिकल आप लोग देख पाओगे, यहाँ पे बोला जा रहा है इंडिया जो है एक हब बन सकता है किस चीज़ का, हार्डवेयर मैन्युफैक्चरिंग का। क्यों? क्योंकि चाइना से काफ़ी सारी वर्ल्ड की most technology, most major technologies जो हैं चाइना से निकलती हुई नज़र आ रही हैं, चाइना से बाहर आ रही हैं। तो इंडिया जो है अपनी तरफ इसको अट्रैक्ट कर सकता है और इंडिया जो है एक मैन्युफैक्चरिंग हब बन सकता है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। और उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे एक छोटा सा आर्टिकल ये भी है, यहाँ पर अभी छोटा सा आइडिया रख सकते हो। इंडिया का जो पब्लिक डेट लेवल है वो थोड़ा सा बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, यानी कि जो गवर्नमेंट है उसने काफ़ी सारा बोरो कर लिया है अपने डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट लगाने के लिए, ठीक है, डेवलपमेंट करने के लिए बहुत सारी बोरोइंग्स कर ली है गवर्नमेंट ने, ठीक है। तो जो पब्लिक डेट है वो थोड़ा सा बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है बहुत सारी इकोनॉमीज़ के अंदर, वो यहाँ पर एक स्टेटमेंट दिया गया है। ओके, नाउ अब बढ़ते हैं हम लोग अपने एडिटोरियल सेक्शन की तरफ, देखेंगे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को। नाउ यहाँ पे आप लोग कुछ एडिटोरियल्स देख पाओगे। पहला एडिटोरियल बात करता है किस चीज़ के बारे में, वही एग्जामिनेशन को लेकर सीबीएसई ने जो स्टेप उठाया है, ठीक है, क्लास ट्वेल्थ के एग्जामिनेशन को पोस्टपोन कर दिया गया है और क्लास टेंथ के एग्जाम को कैंसिल कर दिया गया है, तो उसी के बारे में बातचीत करी गई है। नेक्स्ट ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल होने वाला है, इसको बहुत ही डिटेल में मैं बात करने वाला हूँ, पूरा इंटरनेशनल रिलेशंस को हम कवर कर लेंगे इंडिया और चाइना के।
1950 से लेकर 2021 तक के रिलेशन में सारे कवर करूंगा यहाँ के इस इस टॉप पर्टिकुलर टॉपिक के अंदर, तो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा ये यहाँ से। नाउ अगर हम लोग बात करें यहाँ पे बेसिकली ऑथर के द्वारा इन दोनों के रिलेशंस के बारे में बातचीत करी गई है कि आज के टाइम पर देखें तो रिलेशंस थोड़े बहुत इंप्रूव होते हुए नज़र आ रहे हैं। हम लोग डिसाइड कर रहे हैं कि रिलेशंस को इम्प्रूव कर पाएँ अच्छे से, लेकिन दूसरी तरफ इस इतिहास देखें तो आपको यहाँ पे आप देख पाओगे पूरी हिस्ट्री समझाई गई है। हिस्ट्री में काफ़ी ज़्यादा बुरा हाल हुआ है इन दोनों के रिलेशंस का, बीच में इंप्रूव हुए हैं फिर वापस से बेकार हुए हैं। चलो डिस्कस करते हैं। यहाँ पे आप देख पाओगे, देखो आप ध्यान से सुनना, इंडिया चाइना के जो रिलेशन है उनको हम पूरी तरह से कवर करने वाले हैं 1950 से लेकर 2021, यानी आज के टाइम पर क्या रिलेशन है। जीएस पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। जीएस पेपर टू के अंदर आपको बहुत सारे टॉपिक्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि India and its neighbourhood, bilateral groupings and agreements, grouping and agreements, global grouping, regional grouping, ये सब आपको टॉपिक्स मिल जाएंगे जीएस पेपर टू के अंदर। नाउ अब क्रोनोलॉजी वे में हम लोग कवर करेंगे। सबसे पहले आते हैं 1950 में इंडिया चाइना ने अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस को एस्टेब्लिश किया था फर्स्ट अप्रैल 1950 में। रिलेशंस जो है अब यहाँ से बनना स्टार्ट हुए थे, ठीक है, जहाँ से कोर्ट फेमस हुआ था हिंदी चीनी भाई भाई, ठीक है। उसके बाद 1955 में आ गए हम लोग। पाँच साल बाद अगर हम बात करें, दोनों कंट्रीज़ ने मिलकर एक एशियन अफ्रीकन कॉन्फ्रेंस को अटेंड किया, ठीक है, जिसमें 29 कंट्रीज़ ने और भी ज़्यादा पार्टिसिपेट किया था। मतलब कि इसमें जो पार्टिसिपेशन था कंट्रीज़ का, उन्होंने आपस में मिलकर कोऑपरेशन को बढ़ाया था, फ्रेंडशिप को बढ़ाया था। एक तरीके से रिलेशन हमारे 1955 में थोड़े से और इम्प्रूव हुए। फिर आ गया 1962, और आपको मालूम है 1962 में एक बहुत ही तगड़ा वॉर हो गया था, बॉर्डर एक तरीके से बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट हो गया था इंडिया और यूएसए के बीच में। जो बायलैटरल रिलेशंस थे वो पूरी तरह से तबाह हो चुके थे। इंडिया यूएसए बोल दिया मैंने, सॉरी, इंडिया और चाइना के बीच में, ठीक है। 1962 के अंदर जो बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट हुआ था वहाँ से रिलेशंस बहुत ज़्यादा ख़राब हुए। फिर उसके बाद आया 1976, यहाँ पे हमने कोशिश करी कि जो रिलेशंस है उनको वापस से रिस्टोर करा जाए, क्योंकि अभी पीछे हो चुका है वॉर। अब हमने बायलैटरल टाइज को इम्प्रूव करने की कोशिश करी है और इम्प्रूव हो भी रहे थे। फिर 1988 का टाइम आया, इंडियन हमारे प्राइम मिनिस्टर थे राजीव गांधी जी, उस समय ये चाइना गए और चाइना जाकर इन्होंने बायलैटरल रिलेशंस को इम्प्रूव करने की कोशिश करी थी और कोशिश यहाँ पर की गई कि रिलेशंस को इम्प्रूव करा जाए और जो बाउंड्री है उसके रिलेटेड जो है काफ़ी सारे सॉल्यूशंस लेकर आए जाएँ। उसके बाद 1992 आया और 1992 में हमारे इंडियन प्रेसिडेंट थे आर वेंकटरामन जी, ये भी चाइना विजिट करे और चाइना में जाकर इन्होंने भी क्या करा, कोशिश करी है पूरी तरह से रिलेशंस को मेंटेन करने की। और ये पहले प्रेसिडेंट थे, आपको याद रखना है, ये पहले प्रेसिडेंट बने जो कि चाइना विजिट करे थे। और जो है since the independence of Republic of India, जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो उसके बाद यहाँ पर ये पहले प्रेसिडेंट थे जो कि चाइना विजिट करके आए हैं, ये आपको ध्यान रखना है। ओके, और उसके बाद आगे बढ़ते हैं, 1996 में आते हैं हम लोग, ये हमने कवर कर लिया। 1996 में चाइना जो चाइनीज़ प्रेसिडेंट थे एक, वो कौन थे? जियांग जेमिन। अब ये इंडिया आ गए। अब यहाँ पे आप देख पाओगे इंडिया आए, अब पहली बार यहाँ पे ये पहले आप कह सकते हो हेड ऑफ स्टेट हैं जो कि चाइना से बिलोंग करते हैं, पहली बार इंडिया के अंदर आए हैं। अब इंडिया के अंदर आए हैं तो इंडिया चाइना जो बॉर्डर एरियाज़ वगैरह हैं इनको लेकर काफ़ी सारे चीज़ों को एग्रीमेंट किया गया, काफ़ी सारी चीज़ें साइन करी गई कि आपस में मिलकर ये कोऑपरेशन करने वाले हैं। फिर आया साल 2000 टाइम का। फिर जब 2000 आया तो फिर क्या हुआ, इंडियन एक प्रेसिडेंट थे के आर नारायण जी, ये चाइना गए, ठीक है। ये चाइना क्यों गए? क्योंकि 50 साल हो चुके थे कि हम लोगों ने अपने रिलेशंस को मेंटेन किए थे, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है हमने 1950 में अपने रिलेशंस को स्टार्ट किया था और साल 2000 आ चुका है, तो 2000 में 50 साल हो चुके थे, हमने रिलेशंस को एस्टेब्लिश किया था, तो उसको सेलिब्रेट करने गए थे। फिर साल 2008 आया, उसमें आप लोग देख पाओगे ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में आप कह सकते हो a shared vision for the twenty first century, इस टाइप का एक एग्रीमेंट, एक आप कह सकते हो एग्री किया गया है दोनों गवर्नमेंट के द्वारा कि आने वाले टाइम पे ये लोग और अच्छी तरीके से एक विजन सेट करके चलने वाले हैं। फिर आया साल 2010, इसमें जो सिक्सटीएथ एनिवर्सरी थी, यानी कि आप देख पाओगे 50 से 60 साल हमारे रिलेशंस को पूरे हो गए, तो 60 साल की रिलेशंस को, 60 साल की एनिवर्सरी को पूरी यहाँ पर सेलिब्रेट किया गया था। और उसके बाद साल 2011 आया, इसमें क्या हो गया, इंडिया चाइना एक्सचेंज ईयर आया। दोनों साइड्स में क्या हुआ, इन्होंने एक तरीके से people to people and cultural exchange activities को अपनाया, एक दूसरे की एक्टिविटीज़ को हम लोग एक्सचेंज कर रहे थे और हम लोगों ने रिलेशंस को, कल्चरल कॉन्टैक्ट्स को बढ़ाना चालू कर दिया था। और उसके बाद आया साल 2012, और उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे क्या हुआ, जो फ्रेंडशिप और कोऑपरेशन है थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे और डेवलप करते हुए नज़र आ गए। जो हेड ऑफ द गवर्नमेंट है यहाँ पर हम लोग अब मिलने लगे, चाइना के साथ हमारी समिट होने लगी, ठीक है, अब आपस में हम लोग कॉन्फ्रेंसेस करने लगे। नाउ फिर 2015 में आप लोग देख पाओगे दोनों साइड ने मिलकर सेवेंथ ब्रिक्स समिट को यहाँ पर आप कह सकते हो, यहाँ पर मिले थे सेवेंथ ब्रिक्स समिट के अंदर, जिसमें और भी कंट्रीज़ थी। उससे पहले हम लोग फोर्थ ब्रिक्स समिट के अंदर भी मिलने गए थे, आप लोग यहाँ पर देख सकोगे। और उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे चाइना ने डिसाइड किया कि जो नाथुला पास सिक्किम के अंदर उसको ओपन किया जाएगा टू इंडियन ऑफिशियल पिलग्रिम्स, ठीक है, और इंडियन के लिए यहाँ पर इसको ओपन किया जाएगा। लेकिन अब अगर, अगर हम लोग बात करें दूसरी तरफ, अब आता है साल 2018, तो चाइनीज़ प्रेसिडेंट है उन्होंने एक इनफॉर्मल मीटिंग करी थी हमारे प्राइम मिनिस्टर के साथ, ठीक है, वुहान में, जहां पर और भी चीज़ें सेट करी गई थी। उसके बाद साल 2019 में अगेन शी जिनपिंग आए थे ममल्लापुरम में, आपको मालूम होगा, वहां पर हमारे प्राइम मिनिस्टर के साथ, साथ मीटिंग हुई थी। इस तरीके से हमारे रिलेशन चलते रहे। फिर आया साल 2020। अब साल 2020 के अंदर हमारे 70 साल पूरे हो चुके हैं दोनों के रिलेशंस को। अब 70 साल पूरे होने के बाद जो डिस्प्यूट है वो हो चुका था वापस से स्टार्ट। अब साल 2020 में मई का टाइम था, चाइना और इंडियन ये दोनों फोर्सेस क्लैश कर गई, कहाँ पर, नाथुला सिक्किम में। फिर उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे लद्दाख वाले रीजन में क्लैश कर गए। लद्दाख वाले रीजन में जो टेंशन है काफ़ी ज़्यादा क्रिएट हो गई दोनों ट्रूप्स के बीच में। फिर साल दो, सॉरी उसी साल, साल 2020 यानी पिछले साल जून में क्या होगा, जून में आप देख पाओगे एक बहुत बड़ा इंसिडेंट क्रिएट हो गया एलएसी पर।
ये दोनों ही आर्मीज़ खड़ी हुई थी और हमारे 20 जवान भी शहीद हो गए थे इस इंसिडेंट के अंदर। तो यहाँ पे आप देख पाओगे 1962 में जो गोलियाँ चली थी बॉर्डर पे, उसके बाद जाकर साल 2020 में यहाँ पर ऐसा कुछ देखने को मिला है। नाउ जून 2020 में ही क्या कर दिया हमने, देखो ये सारा इंसिडेंट हुआ, हमारे जवान शहीद हुए, हमने क्या करा, हमने चाइना के 59 ऐप्स को बैन कर दिया जो भी हमारी कंट्री के अंदर था, इंक्लूडिंग टिकटॉक, ठीक है। उसके बाद आप देख पाओगे नवंबर 2020 आया, हमने फिर 43 मोबाइल ऐप्स को और भी ज़्यादा बैन कर दिया चाइनीज़ से। चाइना से ट्रेड हमने कर, कम करने की कोशिश करी थी। फिर अब अगर हम लोग बात करें, ऐसी सिचुएशन नवंबर 2020 तक है। नाउ फरवरी 2021 के बारे में बात करें इस साल की, अभी पिछले आप कह सकते हो एक दो महीने पहले के जो रिलेशंस हैं, अभी हमने डिसाइड किया है कि हम लोग पेंगोंग सो लेक के ऊपर डिसएंगेजमेंट करने वाले हैं, मतलब अपने रिलेशंस को काफ़ी हद तक इंप्रूव करने वाले हैं। तो ये थे कंप्लीट रिलेशंस। I hope आप लोगों को ये अच्छे से क्लियर हो गए होंगे, इसके बारे में ज़रूर कवर कर लेना। इंटरनेशनल रिलेशंस, ये वीडियो जो है आपको एक घंटे की मिलती, यहाँ पे हमने मुश्किल से आठ से नौ मिनट में इन रिलेशंस को कवर कर लिया है। नाउ बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। देखो नेक्स्ट आर्टिकल ये वाला यहाँ पर है, इसमें भी ज़्यादा कुछ है नहीं, जो इन्फ्लेशन है वो थोड़ा सा इंक्रीज़ होता हुआ, महंगाई बढ़ती हुई नज़र आ रही है, वो यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हमारे लिए इतना ज़्यादा है नहीं, हमारे लिए सिर्फ इन्फ्लेशन के लिए जो आप कह सकते हो रिगार्डिंग बहुत सारी टर्म्स वगैरह हैं वो कवर करनी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। जैसे कि मैं आपको पहले भी पढ़ा चुका हूँ इन्फ्लेशन हमारे बेसिकली जो कॉजेज़ हैं इन्फ्लेशन के वो क्या क्या होते हैं। तो चलो मैं आपको एक छोटा सा एक ओवरव्यू दे देता हूँ। देखो जो इन्फ्लेशन है इसको हम लोग महंगाई बोलते हैं। इन्फ्लेशन एक डिमांड पुल इन्फ्लेशन होती है, एक कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन होती है और एक होती है बिल्ट इन इन्फ्लेशन। जो डिमांड पुल इन्फ्लेशन होती है, ये महंगाई कैसे बढ़ती है इसके बारे में ध्यान रखना, क्योंकि इकॉनमी में है जब आप रमेश सिंह की बुक पढ़ोगे तो आपको इन्फ्लेशन से रिलेटेड ये सारे कॉन्सेप्ट पढ़ने को मिल जाएंगे। ओके, ना हुआ क्या है, जो डिमांड पुल इन्फ्लेशन है बेसिकली वो होती है जब डिमांड बढ़ जाए, किसी चीज़ की डिमांड बढ़ जाए, मांग बढ़ जाए तो उसकी महंगाई बढ़ जाती है, प्राइस बढ़ जाते हैं, तो वो उसको हम लोग बोलते हैं डिमांड पुल इन्फ्लेशन। और किसी चीज़ की कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन वो क्या होती है, जब किसी का दाम बढ़ जाए, ठीक है, अगर दाम बढ़ जाता है तो भी महंगाई बढ़ जाती है, ऑब्वियस सी बात है, तो उसके बाद उसको हम लोग बोलते हैं कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन, जब कॉस्ट के अंदर इंक्रीमेंट देखने को मिल जाता है। उसके बाद आ जाता है एक built in inflation. Built in inflation मतलब कि जब वर्कर्स होते हैं, जो काम करने वाले मजदूर लोग होते हैं, वो कहते हैं अपनी कंपनी में जाकर कि हमारी सैलरीज को बढ़ाई जाए। क्यों? क्योंकि ऑब्वियस सी बात है महंगाई भी तो बढ़ रही है, ठीक है, महंगाई बढ़ रही है तो उसके हिसाब से उनको अपना खर्चा भी तो चढ़ाना है, अपना जीवन तो व्यतीत करना ही है, तो उसको देखते हुए यहाँ पर अपनी सैलरीज को बढ़ाने को बोलते हैं, तो उसके बेसिस पे वो भी एक इन्फ्लेशन हो जाता है, उसको बोलते हैं बिल्ट इन इन्फ्लेशन। ओके, ये दो तीनों ही कॉन्सेप्ट क्लियर रखना, याद रखना। उसके बाद दो आर्टिकल हैं जो कि मैं बाद में डिस्कस करूंगा। ये वाला, इस पर मुझे थोड़ी सी और रिसर्च करने की ज़रूरत है, इस वाले आर्टिकल को, और एक और आर्टिकल है उसको तो मैं आपको रिसर्च करके थोड़ा सा और ज़्यादा इसके ऊपर बताऊँगा। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग यहाँ पे वाला आर्टिकल डिस्कस करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में यहाँ पे बात करी गई है secrecy around death after vaccination. देखो यहाँ पे क्या है कि बहुत सारे इंसिडेंट्स ऐसे देखने को मिले हैं कि वैक्सीनेशन के बाद भी बहुत सारे लोगों की डेथ हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या एग्जैक्टली हुई है वैक्सीनेशन के बाद, तो मीडिया रिपोर्ट ने यहाँ पे इंडिकेट किया, देखो जो भी डेथ हुई है आस्ट्राजेनेका कोविशील्ड की जो भी वैक्सीन लेने के बाद वो सब हुई है हार्ट की डिजीज़ से, या फिर स्ट्रोक हुआ है किसी को, कार्डियक अरेस्ट हुआ है, इसकी वजह से इनकी डेथ हुई है। लेकिन आप देख पाओगे डेथ हुई है जर्मनी के अंदर, नॉर्वे के अंदर, ब्लड क्लॉट की वजह से देखने को मिली है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आयरलैंड के अंदर, डेनमार्क, आइसलैंड, यहाँ सभी जगह पर डेथ देखने को मिली है इन वैक्सीन्स के बाद। लेकिन कार्डियक अरेस्ट देखने को मिला है, ठीक है, स्ट्रोक देखने को मिला है, ब्लड क्लॉट देखने को मिला है। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम बात करें, जब इसके ऊपर रिसर्चेस करी गई तो यहाँ पर यह बताया गया कि देखो इससे कोई रिलेशन नहीं है, यहाँ पर वैक्सीन से ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, ठीक है। अगर मान लो हज़ार में से नौ की डेथ हो रही है, हज़ार में से दस की डेथ हो रही है, तो क्या हज़ारों ने वैक्सीन लगवाई है, हज़ार में से दस की डेथ हो गई तो क्या वैक्सीन की वजह से हुई है? तो ऐसा कुछ भी नहीं है, उनको खुद की कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से वो डेथ हुई है। और ये सारे जो इवेंट्स हैं ये कोइंसिडेंटल हुए हैं, कोइंसिडेंट बेसिस पे, जैसा कि आप लोगों को ये कोविड नाइन्टीन के टाइम पे देखने को मिल रहा था कि जिनकी भी डेथ हो रही थी सब लोग बोल रहे थे कि हाँ यार कोरोना की वजह से डेथ हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है बिल्कुल भी आ, कि जो डेथ हुई है वैक्सीनेशन की वजह से हुई है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। ओके, थोड़ा सा यहाँ पे जो मेन चीज़ थी वो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है। और देखो ये भी बोला गया है if not associated with the vaccine but if there is an association the death becomes preventable. देखो ये जो वैक्सीन की वजह से डेथ हुई नहीं है, अगर वैक्सीन की वजह से डेथ होती तो हम लोग उसको बचा सकते हैं, मतलब अगर कोई ऐसी प्रॉब्लम क्रिएट होती तो हम लोग उसको प्रिवेंट कर सके, उस डेथ को प्रिवेंटेबल बना सकते। लेकिन यहाँ पर ये डेथ जो है उनकी प्रॉब्लम्स की वजह से हुई है, खुद की आ, ऐसा कुछ नहीं कि वैक्सीनेशन की वजह से हुई है। ओके, और उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आप लोग यहाँ पर देख पाओगे, ये काफ़ी पॉपुलर हो चुका था पिछले दिनों, जिसको हमने काफ़ी डिस्कस भी किया है। हुआ क्या था अभी हाल ही में, उसी के बारे में बातचीत करी गई है। यूएस ने अपना सॉरी अपना जो शिप है वो हमारे एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन से गुजार दिया है, ठीक है। और यहाँ पर उसी को लेकर इंडिया ने प्रोटेस्ट किया कि भाई परमिशन लेनी चाहिए थी, हमारे एरिया में से कैसे शिप गुजार दिया यूएस ने, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे वही पूरा का पूरा स्टेटमेंट, वही पूरा का पूरा वापस से न्यूज़ इसके अंदर कवर करी गई है। मैं आपको फिर भी ओवरव्यू दे देता हूँ क्योंकि बहुत सारे नए लोग जुड़ते हैं हमारे साथ। तो यहाँ पे कुछ पिक्चर्स हैं जिसके थ्रू हम लोग क्लियर करने वाले हैं। नाउ यहाँ पर एक चीज़, एक सेकेंड में आपको क्लियर करता हूँ। यहाँ पे हमने कुछ पिक्चर शेयर किए थे। नाउ यहाँ पे आप लोग देख पाओगे ये एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन EEZ क्या होता है, तभी आपको समझ में आएगा। ये देखो इंडिया का मैप है और नीचे ये वाला जो एक्स्ट्रा पोर्शन है, ये एक्स्ट्रा एरिया है, ये हमारा एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है। अब इन क्या करा, यूएसए ने अपना शिप यहाँ हमारे एरिया से गुजार दिया, निकालना तो, तो यहाँ से निकालता, यहाँ से निकाल दिया और बिना हमारी परमिशन के, तो उसी वजह से यहाँ पर ये सब प्रोडक्ट्स देखने को मिला है। नाउ ये एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन डिसाइड कैसे किया जाता है, तो आप मान लो ये है हमारे भारत की ज़मीन, ये है लैंड। अब लैंड के थोड़ा सा आगे जाएंगे, मैंने जैसा बताया थोड़ा एक्स्ट्रा पोर्शन है हमारा एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। वो एक्स्ट्रा पोर्शन कैसे देखा जाता है, हमारी लैंड से कम से कम आगे तक 200 नॉटिकल माइल्स, 200 नॉटिकल माइल्स तक का जो ये डिस्टेंस होगा आगे का, वो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन कहलाएगा, फिर उसके बाद का जो एरिया होगा वो सी कहलाएगा। ओके, आई होप आप लोगों को ये क्लियर हो गया, ये एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। तो यहीं से जो है इस शिप को गुजारा गया। नाउ यहाँ पे ये बात हो रही है कि इंडिया ने बोला है कि एक तरीके से परमिशन लेनी चाहिए थी इसको लेकर, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। अब यहाँ पे आप देख पाओगे सारी चीज़ें जो हैं, बेसिकली ये जो न्यूज़ है ये काफ़ी पॉपुलर रही थी पिछले दिनों में। तो यहाँ पे बेसिकली ये भी बोला गया है कि देखो जो इंडिया है वो यूएन क्लॉज का आज के टाइम पर सिग्नेटरी है, ये सारे रूल्स फॉलो करता है। ये जो 200 नॉटिकल माइल का जो रूल है ये सब यूएन क्लॉज का ही रूल है, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करें तो अब यहाँ पर मैरीटाइम जो रॉ वगैरह है इनका हनन किया गया है, लेकिन जब यूएसए से पूछा ये सब क्यों किया गया है तो यूएसए का पता है क्या जवाब था? यूएसए का जवाब था यार ये तो हम करते रहते हैं, ठीक है, ये हमारी आदत में है, हम लोग हैबिट में है, हमने बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ ऐसा किया है और ऐसा चलता रहता है, ठीक है। इनके द्वारा स्टेटमेंट दी गई है और आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना है, ये पहले भी बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ कर चुके हैं ऐसा। यूएसए खुद अपनी एक रिपोर्ट जारी करता है साल में एक बार, जिसमें पूरे साल का जो है डेटा बताता है कि किस कौन कौन सी कंट्रीज़ के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन से ये लोग निकल कर आए हैं। चाइना के इनफैक्ट यहाँ पे चाइना भी इंक्लूड है, चाइना के ई ई जेड से भी ये लोग निकल गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर स्टेटमेंट दी गई है, तो उसी को लेकर बातचीत करी गई है। अगेन वो इंसिडेंट को समझाया गया है पूरी प्रॉपर तरीके से, तो यहाँ पर हम लोग इसको ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। ओके, एक छोटा सा मैंने ओवरव्यू यहाँ पे आप लोगों को अगेन they दिया है। तो इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने न्यूज़पेपर एनालिसिस को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.